यह गाईज AWS ए रिलेटिट इंट्रीव क्वेस्टन है जो हम डिसकस करने वाले हैं तो इंट्रीविवर ने मुझे पूछा था अगर मेरी पैम या डोट पीपी के फाइल जो हम सर्वर क्रियेट करते हैं प्रोवीजन करते हैं उस टाइम हम जनरेट करते हैं अगर वो डिलीट वैसे अगर बेसिक पॉइंट वीव से भी देखा जाए तो काफी इंपोर्टेंट क्वेस्टन स्पोज आपका प्रोडुक्शन सर्वर चल रहा कोई राइट और उसकी की बाई मिस्टेक आपसे डिलीट हो जाती है तो उसको आप कैसे रिकवर करोगे मालनो कोई इशू आत अज़िस्टिंग सर्वर है उसकी एमाई उठालो यह उठाने का मतलब क्या है तो जो एक इमेज बनाओ उस इमेज से नया सर्वर लॉंच करोगे तो आप से उस टाइम पे वह की के बारे में पूचे का तो आप अपनी जो भी आपने कस्टम की बना रखे अफे नई की आप तो आपका जो नया सर्वर होगा उसकी अमाई है तो सारा डाटा वैब वन का इसके अंदर होगा तो मतलब तो यह भी एक वे है जो काफी अग्लिध कर सकते हो बट मैं इसको रखर यह उपका थ्री लेर अर्किक्टेक्ट्र चलता है उसमें फिर एप चलता और फिर डीबी चलता है उसके में मतलो की अप्स अर्ग कर रखादा या फिर घव झरता या फिर दीबी चलता है तो क्या होगा, जब आप नया सर्वर AMI से लंज करोगे तो उसकी IP नया IP अलोट करे गा AWS. अब नया IP अलोट करेगा तो क्या होगा, via prp1 पर आपने hardcore कर रखा IP को, तो DB पर hardcore कर रखा आपने IP को. तो इस case में क्या होगा? इस केस में सिनेरियो यह बन गया कि आपकी जो एप्लिकेशन चल गए तो 90% चांसी होगे कि वह एप्लिकेशन आपकी ब्रेक होगी रैट तो जो आपने IP हाड कोर करके वह IP आपको मैनुली चेंज करने पड़ेगी अगर आप मैनुली चेंज नहीं करोगे तो आपकी एप्लिक करने वाले हैं मतलब क्या है मालनों सुपोज यह मेरा वैब सर्वर चल रहा है तो वैब सर्वर में क्या करने वाला हूं सुपोज मेरा यह वैब वन सर्वर है जो जिसकी की लोस्ट हुए तो जिस वोल्यूम में हमारी की स्टोर होती है वह ता रूट वोल्यूम रैट तो र बनाके जो भी मुझे चेंजिस करने होंगे राइट वह मैं चेंजिस सारे एप सरवर पर कर दूंगा आई हो आपको थोड़ा सा बेसिक आइडिया लग गया हुआ बट हम प्रैक्टिकल करने वाले हैं तो उससे आपको काफी क्लियर हो जाएगा तो हम यह सैकेंड वाली अप् यह सैकेंड अप्रोच को प्रैक्टिकल लैब में परफॉर्म करने के लिए मैंने कुछ मैनुली स्टैप राइट कर रखें जो आपकी प्रैक्टिकल लैब को काफी इजी बना देंगे तो लेट सी कि क्या क्या है तो नीड टू क्रियेट सर्वर्स वैब वन और वैब तो य तो अभी मैं आ गया हूं AWS कंसोल पर तो मैं जल्दी-जल्दी मैं दो सर्वर्स क्रेट कर रहा हूं और उनकी की भी डिफेंट करने है क्यूंकि हमें एक की डिलीट करनी है और एक की नहीं करनी है तो जिसके डिलीट करनी है उसकी रिकॉर्स करके मैं शो करूँ हूँ नेक्स कर रहा हूं बाई डिफोल्ट तो सेक्योर्टी ग्रूप में हम सब ट्राफिक अलो कर रहे हैं एज उफ नौ तो यह आपके ओफिस के इंफ्रा में रेकमेंड़ नहीं होता बर टेस्टिंग के लिए ताकि कुछ ब्लोक ना हो तो फास्ट करने के लिए बस जस्त मैं अल कुछ chicken एंग आप तो यह जो राइट जबने वाला तो मैं इसके लिए एप वाली की बना लेता हूं अपको क्या चाहिए वह आपके सर्वर के कोडिंग आप फुट कर सकते हैं कुछ भी तो नाम में तो है आपने साथ हुआ है तो यह अपना स्थिक्षा अपनी की से कृइट एक दो मिल्याट में लाइगे तो लेट सी तो मेरा वाएब सर्वर तो डीण कर पा रहा है तो अपनी की से राइट तो वाइब वन की क्या मेरी वैब वन की की है वैब वन तो बत एक बात ज्यान दें जब आप AWS के सरवर पर लोगिन करते हो तो उसकी की की परमिशन कर लेता हूं आट तो लेट यडैजन अरो ऊडिशन हीजन्स आपको पता होगा ौग उसको प्रैयोग कर लेता हूं और ने जब्लम और इसकी आईप अनके स्स himself लिए लगा तो इसकी पर में परोवायड़ ना उसकी ब्लेक नाओक्न Pom twelve सर्वर में लोग इन कर पा रहा हूं प्रोपरली मतलब मेरी वैब सर्वर की की प्रोपर काम कर रही है राइट तो सिमिलरली जब आप चेक करोगी तो आपकी एप वन की भी आई-पी प्रोपरली वर्क करेगी डेफिनेटली राइट तो मैं वीडियो को ज्यादा लंबी ना उ तो हमारा मतलब जो आज का इंटर्वी क्वेस्टन था यही था यहां पर कि मालनो सुपोज जो मेरा वैब वन सर्वर है तो उसकी की को मैं डिलीट कर देता हूं तो कैसे रिक्वर करोंगा राइट तो लेट मी शो यू कि कहां पर है मेरी डाउनलोड के अंदर डाउनलोड यहां पर कुंछी की है वैब वन राइट तो इस की को मैं डिलीट कर देता हूं राइट अब मेरे की डिलीट हो गई है तो मेरे पास की क्या है सिरफ एप वन की तो अब मुझे इसको रिकवर करना है क्यूंकि अब अगर आप ट्राइ करोगे उसमें लोगन करने का तो आप क्यूंकि की की मैंने डिलीट कर दी है अब यह लोगन करने ही नहीं देगा पू मेरे वहां पर की एकवर करके देखने वाले एक आप तो की डिलीट करने के बाद हमारा रिकवर का स्टैप क्या होगा आम सर्वर को वैब 1 को श्टोप करना है उसके वोल्यूम को डियाटेश क करना और d attach करने के बाद f1 के साथ attach करना तो यह तीनों step में एक साथ करने वाला हूं तक कि थोड़ा सा fast हो तो web1 को मैं stop करने वाला हूं let me stop it stop एक बार order कर देता हूं तक कि fast stop हो forcefully you can see right तो हमारा instance stop हो चुका है right तो अब second step क्या था इसके volume को d attach करना volume क्या है बट एक बात यह आन रहे तो जो volume यहां पर ना नेमिंग कन्वेंशन हो वही जैसे sda1 जब attach करोगे तो sda1 होना थी है ना कि sdab या फिर sdf sdavfs ऐस टाइप के volume आते तो जो sgt जहां वही होना थी है हमारा क्या sda1 है right तो let me de-attach it तो इसको मैं de-attach कर रहा हूं करने के बाद available आ गया right तो अब इसको क्या करना मुझे इसको attach करना अपने web app1 वाले के साथ right तो app1 वाले के ip क्या है instance id instance id के भी आप ही हम attach करते हैं आई ओप आपको यह basic बाते पता ही होई action attach instance id running right तो जो भी नाम आपको रखना यहां पर नाम आप secondary volume का कुछ भी रख सकते हो बर जो root volume का वह नहीं रख सकते राइट तो मैं अभी sdf e write कर रहा हूं तो एक बार refresh कर लेता हूं ज़्यदा time नहीं ले गए in use right तो अभी आप refresh करोगे यहां पर जाके देखोगे तो web server के साथ हमने by default जब create किया तो एक ही volume था अब app 1 के साथ sorry app 1 के साथ अभी हमारे दो volume attach हो जाने चाहिए एक secondary जो root वाला और एक जो मैंने secondary web 1 का बनाया है right तो volume हो गए right तो let me login into it और देखते हैं कि हम कैसे require करना है तो पहले तो वही जो same step हमने web 1 के लिए किया था जो permission करनी है change उसकी permission में change कर लेता हूं 440 इसकी app 1 वाली की permission change होगी तो अब मैं उसके अंदर login कर लेता हूं ssh-i तो अपने key हमने select की है c2-user add the rate तो हमारे instance की IP है right आई होप आपको basic बात यह पता ही होगा कि volume का attach de-attach कर रहा हूं मतलब कोई ऐसा rocket science कुछ करी नहीं रहा simple attach किया दूसरे पर de-attach एक पर attach किया दूसरे पर de-attach किया और उसमें login कर रहा हूं right को पी तो यह मांग रहा है तो मैं यह कर देता हूं right तो great तो मैं server के अंदर आगया मैं sudo-soo करके एक बार root user के अंदर भी चला जाता हूं तक कि मैं उस volume को mount करूंगा तो वह काफी easily mount हो पाए user से permission denied का error ना दिखाए तो हम जैसे अब मैं बता रहा था कि आपको थोड़ी सी Linux की basic knowledge होने चाहिए कि mounting कैसे करते हैं जो unmount volume उनको कैसे देखते हैं का ID कैसे देखते है right देखो यहां पर मेरे पास जो secondary volume है यह वाला आ गया df मैं एक बार और दिखा देता हूं lsblk तो देखो इसमें क्या दिखा रहा है जो पहले वाला इसका master xvd यह जो भी था root volume वो properly attached at the root slash के उपर right जो हमारा second volume वो attached नहीं है तो हम उसको mount करना पड़ेगा किसी पॉइंट के उपर okay let's see कि mount कैसे करते हैं देखो आपको एक बात द्यान लखने लिनेक्स में जब भी आप root volume mount करोगे तो देखो आप देख रहो uid 8585 तो मतलब क्या है यह almost same है almost same नहीं बिल्कुल ही same है xvda2 की two के साथ match करें राइट तो यह duplication हमें टानी पड़ेगी एक बार तो हमें वह id change करनी पड़ेगी right तो लेट मी शो यह एक बार mount करने के try कर लेते हैं कि mount कर पा रहाँ को नहीं कर पा रहाँ अगर हो पा रहा तो well and good है otherwise हम कुछ उगार करने वाले right तो mount क्या करना mount dev xvda2 करना मुझे xvdf2 right कहां पर करना suppose मैं mnt पर mount करता हूं देखो मैंने बोला था ना कि error दिखाएगा क्यों दिखाएगा error तो चलो मैं आपको error भी दिखा देता हूं कि error क्यों दिखा रहा है तो यहां पे command आते है d message करके तो हम उससे message का error भी देख सकते हैं कि message में हमारा error क्या रहा है right तो let me वह मैंने slide ही थोड़ी देर पहले उससी को copy paste कर लेता हूं spelling याद नहीं है तो d message के नाम से right तो d message में आपको कुछ भी दिखाएगा जरूर देखो line number second last मे file system has duplicate uid तो कहने का मतलब जो दो duplicate id बनी हुई है एक हमारे पहले root volume की और जो हमने secondary बनाया दूसरी उसकी तो हमें उसको क्या करना पड़ेगा हमें by default को या फिर जो भी है नहीं id करने की majority तो इसju धाँ करने की messenger सबढ़ाता वह करने की कमांड को मैं चलाता हूँ अपने AND को मडिवाई करके इसमें हमारा volume क्या है तो इसमें हमारा volume एक्सवीएफ अब आएडी चेंज करनी है तो मैं किमांड को चलाता हूँ तो देखो अब एक नहीं id u redu ce गया गी मैं blk id दुबार से चलाता हूं आपकी तो देखो यहाँ पर जब क्या आजी थी जो एक डीवी एफ की वैली थी और एक वैली थी सेम थी बट अभी क्या होगी चेंज ओके डिफरेंट आगी तो आप करने वाले हैं दो सकीफिक़olic को आपको यहां पर होगी प्र Bowl लेक्टे से मैंनले कंडेट मले उस लिख उसलिए वह में और है चेंज है नाहीं लेग उसलिए वह बरनागह प Tap कि यहां वैसले क्या है जो बूट ही नहीं होने देगा उसको फेलियर करेगा तो उसके बाद मतलब आपको माइंड पर रखना कि इसको चेंज भी करना है तो अभी के लिए मैं इसको माउंट कर देता हूँ करेक्ट तो अभी देखना अभी कहा पर हूँ है पी डवोडी इम इंती के अंदर रैट एमन टी के अंदर क्या हुग ए मिरा स्केंडरी वॉल्यूम था जो मेरा वेब बन सर्वर ता उसका रोट वॉल्यूम मैप हो गया तो मुझे यहां पर क्या चेंज करना, cd, home, ec2 के अंदर एक file होती, dot ssh key, right, इसके अंदर जाना और यहां पर authorized key होती है, जिसके base AWS में हम authentication कर पाते हैं, तो उसमें जाके अभी by default क्या है, यहां पर web1 वाली है, right, तो इस web1 वाली key को change करना है, और अपनी जो key आपको add करना है, उस key को यहां पर add करना है, right, let suppose, कि मैं कोई नई key generate करके add करना चाता हूं, तो मैं आपको practical भी show कर देता हूं, right, let suppose, तो यहां पर कुछ command आतनी है, ssh-key gen, right, तो आप enter मारोगे, तो आपकी key generate हो जाएगी, यह बोला कि already exist करती है, अगर आप उसको override करना चाते है, तो मैं उस परपल से, right, तो अब मैं उसमें चला जाता हूं, cd.ssh में, right, तो यहां पर मेरे दो key create होई होगे, एक private key और एक public key, right, तो mindate key जो AWS के server पर key जाएगी, वो जाएगी अपनी public key, जो private key जिस से authentication लेना है, वो रहेगी हमारे पास, right, तो मैं public key को वहां पर copy कर लेता हूं, cat, copy, paste, and cat, देखो यह की है, right, यह है मेरे public key, तो अब इस public key के base पर मैं authentication करने वाला हूं, इसको मैं copy कर लेता हूं, यहां से, copy, और मुझे कहां paste करना है है, जहां पर मुझे authentication लेना, authentication कहां लेना, मुझे, AWS के server पर, right, AWS के server पर कौन सी file में एड़ करना है कि, authorize, authorize.game, जो पहल कर देता हूं, right, तो copy, paste कर देता हूं, जो मैंने key बनाए, बट्यान रहे, कोई space या कुछ external लगे, अदर्वाइस आपके key काम नहीं करेगे, right, तो एक key मैंने properly copy कर दिया है, paste, save, sorry, save करने के बाद मैं एक बाद थोरा आइज की मैं देख लेता हूं, कि मेरी हुई है, कि मेरी कर देखो, कोई space space नहीं है, properly है, copy paste होगा, मतलग कहने का कि जो मेरी public key जो मैंने SSH से create किये, वो मैंने कहां पे copy paste करी है, वो मैंने अपने AWS के server पे copy paste कि, right, और private की मेरे पास है, जिसे मैं authentication लोगा, right, तो let me show you as well, देखो, ये मेरी, ये तो मेरा AWS का server है, ये मेरा है, जो मेरा local host है, you can say, right, तो यहां पे देखो, मेरी, क्या है, id underscore rsa, तो मैं id underscore rsa को copy paste कर लेता हूँ, किस में, id underscore, मालो कि ये मेरी web one key dot pam file बनेगी, right, ये को copy होगी, बट उसके बाद मैंने आपको पहले ही बताया था, उसकी permission क्या होनी चाहिए, उसकी permission होनी चाहिए, four one, four zero zero, right, तो मेरी information भी set होगी, हमारी key भी proper set होगी, तो अब हमें क्या करना, again, again हमें कुछ नहीं करना, हमारा, जो volume उसकी uid change करनी है, ये बात ध्यान रहे, जो मैंने uid change की थी, वो again rollback आपको definitely करनी पड़ेगा, दरवाई उसको boot up ही नहीं होने जएगा, command क्या थी, command हम देख लेते हैं, एक copy paste कर देता हूं, paste, उसके coding, जो भी changes अपने coding changes बना देता हूं, xvvf2, right, तो ये हमारी है, तो और मुझे इसकी custom id क्या बनानी है, जो मेरी custom id पहले थी, उसके साथ change करना, ये बात ध्यान में रखनी पड़ेंगे, Linux से बेसे related बाते हैं, थोड़ा tough पढ़ रहा है, बट काफ ये थी, मेरी ये थी, copy and paste, right, देखो, could not fatal error दिखा रहा है, क्या दिखा रहा है, वो देखना पड़ेगा, ये mounted file system, ये बोला कि पहले mounted file system में इसको unmount करना में बूल गया, तो unmount कर लेता हूं, एक बार unmount हाइफन ये ही मार देता हूं, ताकि जो भी unmount होंगे, तो वो सब को unm कर देगा, right, तो इसने unmount कर दिया, आप दूबारा चलाओगे, तो ये custom ID आप ही create कर देगा, वो उसने proper अब भी unmount नहीं किया, क्यों माउंट नहीं किया, अब हम कहां पे हैं, उस existing के अंदर है, इसलिए ये उसको busy दिखा रहा है, तो हम इससे बार आना पड़ेगा, और उ अब हमारी ID क्या होगी, बिल्कुल अब शेम होगी, दोनों की root ID जो भी है, तो ये metadata में इसके यही थी, इसलिए मैंने इसको वापस rollback out किया, दरवाइस तो हम AGT भी छोड़ सकते हैं, अगर कोई और volume होता, क्योंकि तो वो जब use होती है, जब आपाना server boot up होता है, अगर व अगरा माउंट कर दिया, मैंने इसको after mounting create custom message की create कर दी मैंने, तो mind it मतलब की public की हमें कहां पे करने कोपी, AWS के server पे कोपी करने, इस path पे, तो authorize की में मैंने copy paste कर दी है, right, after that deattach करना volume हमारा app server से, उसको attach करना web के साथ, और उसके बास server को start करना, और हमें try करना, मतलब कहने का यह है, कि जो हमारा यह server है, इसको अब मुझे stop करना है, right, और उसका जो volume है, उस volume को मुझे deattach करना है, right, let me show you, तो एक दो मिनट लेता है, start stop होने में, forcefully कर देता हूँ again, इसको, तो यह stop हो चुका, अब क्या करना है, जो इसका secondary volume हमने attach किया, web1 वाला है, इससे deattach करके वापस, web1 के साथ मुझे इसको attach करना है, right, let me show you, तो हमें deattach करना है, इसको deattach किया, यह दो, दो मेंट कहा है, यह तो पांच-दा सेकंड लेता है, right, तो इससे मैं बता लेता हूँ, इसकी जो idea, वो copy कर लेता हूँ, इसके साथ, इसके साथ attach करना है, मुझे, right, तो इसके साथ मैं attach करने वाला हूँ, जो भी available state में आजएगा, attach कर देता हूँ, अभी attach, जो instance idea, वो, बट यहाँ पर most important चीज है, जो आपको ध्यान रखने है, SDF नहीं रखना, SDA1, जो हमारा पहले था, क्योंकि मैंने बताया कि इसकी सारी details कहां पर होते हैं, matter data में, otherwise यह फिर fail होगा, जब आप boot up करोगे अपने server को, right, तो अभी मैंने किसके साथ attach किया है, इसको, web1 के साथ, SDA1, right, मतलब कि मै आपको याद भी होगा, right, let me start it, और देखते हैं कि एक बस login कर पा रहे हैं, कि हम नहीं कर पा रहे हैं, यह मैंने server को start कर दिया है, तो आप एक चीज और कर सकते हो, कर आपको कुछ doubt आ रहा है, कि आप कुछ फटने वाला है, तो एक चीज क्या कर सकते हो, आप अपने snapshot या logs म नहीं आ रहा, भी लोग तो प्रेंट होना नहीं start हुए, बट आप snapshot में check कर सकते हो, let me show you snapshot as well, snapshot भी एक दो minute लेता है, create होने में, let me show you, देखो, snapshot बनना start हो गया, right, तो आप snapshot में आप देख सकते हो, कि backend में क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है, right, देखो, आपका server properly login हो गया, right, तो मतलब यहाँ पर कोई issue नहीं है, आपको just login करके देखना है, एक बार क्या proper login कर पारे हो, कि नहीं कर पारे हो, right, तो let me check that, कि ह हमारा जो lab किया है, जो हमने key recover की है, वो properly काम कर रही है कि नहीं कर रही है, वो हम check करने वाले है, right, तो एक बार मैं server के IP देख लेता हूँ, क्योंकि जब भी server stop start होता है, तो हमा zone की public IP को change करता है, right, तो हमारी public IP क्या आगी है, हमारी public IP यह, right, तो अभी मैं सरफ, अपने local host क open कर लेता हूँ, जहाँ पे मेरी private key पड़ी है, right, तो private key काहँ पड़ी है, मेरी dot SSH में, right, web1 के नाम से आपको याद होगा, तो मैं बनाई थी, dot SSH में, dot SSH में जाँगो, तो क्या दिखेगा मुझे, यहाँ पर authorized की file दिखेगी, तो वहाँ पर मैं देखूँ, आपको दिखा आई देता हूँ, जो key मैंने देखो, अपने user से बनाई थी, decode के नाम से, वो की यहाँ पर server के ऊपर add है, right, तो मैं इसका IP भी एक बार check करव देता हूँ, आपको, देखो, IP क्या है, एक सो बहतर, rate, एक सो बहतर किसका है, इसका private IP होगा, डाइपने ले, right, तो इस server के ऊपर मैं login हूँ, पर ली, और key, क्या add है, अब देख पाले हो, जो की हमने custom बनाई थी, अपनी public, क्या बनाई थी public, D, कुमार 6, let me show you as well on this server, तो प देखो, पुब्लिक की क्या id underscore rsa.pub, तो यह सेम होनी चीए, देखो, यहाँ पे थोड़ा से बढ़ा कर लेता हूँ, मैं, देखो, D, कमार, तो मतलब कहने का यह है, कि हमारी जो public key add की थी, हमने require करने के लिए, वो properly काम कर रही है, right, तो इस way से यह थोड़ा लंबा पढ़ मैं यही recommend करूँगा कि आप इस approach से जाओ, काफी recommended approach है, काफी best way, streak way है, you can say, कि मतलब गलती के chances कम है, वो depend करता है, आपकी requirement के उपर भी, यार, अगर मालो, आपकी web server dev में चल रहा है, तो आप एक बार AMI बनाओ, उसको launch करो, आप manually जो भी change करना, आप change कर सकते हो, वो depend करता ह आपकी requirement पर, but production में मैं इसी को recommend करूँगा, right, अगर मेरी approach से चलोगे तो आप, okay, तो I hope आपको basic idea लग गया हुआ कि हमें require कैसे करना है, right, तो आप मैं अपने answer करता हूँ, जो आपको comment box में answer करना है, right, तो मेरा interview question क्या है, मेरा interview question यह है, कि जो हमने अभी require किया, वो हमने require क अगर मांदो, suppose मेरे windows server है, right, तो windows server पे मैं, अगर key मेरी lost हो जाती है, windows server की, तो मैं उसको कैसे require करूँगा, तो उसके step आपको comment box में write करने हो, let's see कि आपको मतलब कितना अच्छा लग रहा है, तो उससे पता लगेगा, और कि आपको basic knowledge है, आपको AWS की, उसका भी आपको basic idea हो